भारती टीम के पूरु कप्तान अपने तेवर के लिए जाने जाने वाले सौरफ गांगुली ने भारत-बांगलादेश फाइनल मैच को ले-कर कहा है कि ASEA कप के फाइनल में दोनों टीमी एक बार फिर खिताब के लिए भ्रने जा रही है इस बार टीम इंडिया की कमान रोहित सर्मा के हाथों में है उन्होंने साथ ही यह वी कहा कि फाइनल में बांगलादेश की खिलाप भारतिय टीम काफी मजबूत नजरा रही है क्योंकि मैच दर मैच उसके खिलाडियों ने अपने प्रदर्शन में काफी सुधार किये हैं 46 वर्षिय गांगुली ने कहा भारत इस टूर्णामेंट में अजय रहा है हौंग कॉंग के खिलाप धिली सुरुवात के बाद टीम इंडिया ने अपने प्रदर्शन में निरेंतर शुधार किया और उसे फाइनल में हराना असान नहीं होगा रोहित और सिखरधवन ने अब तक कमाल की बल्लेबाजी की है बांगला देश को मुकाबले में बने रहने के लिए इन दोनों बल्लेबाजों यानि रोहित सर्मा और सिखरधवन को कंट्रोल करना होगा उनकी सांदार फॉर्म की बदवलत भारतिय मिडिल ओर्डर ज्यादा दवाव में नहीं आता उन्होंने भारतिय युवा पेसर जस्परीद भूमरा और भोनेसवर कुमार को बांगला देश के लिए बड़ा खत्रा बताया गांगली ने साथ ही लिखा कि पाकिस्तान और सिरलंका की एसिया कप में खराब फॉर्म दोनों ही देशों के लिए ठीक नहीं है क्योंकि उन टीमों ने दुनिया को लेजंड क्रिकेट तर दिये हैं और इसे टीम इंडिया को बरकरार रखना होगा नेक्ष्ट नाइन स्पोर्ट से वरुन की रिपोर्ट